नमस्कार। आज हम बात करेंगे वोटिंग के विज्ञान की। आपके वोट का सुपात्र कौन है? ये फैसला किस बात पर निर्भर करना चाहिए? आप अपना वोट किसे और क्यों देना चाहते हैं? ये फैसला लेने में अगर मुश्किल हो रही है, अगर वोटिंग को लेकर आपके दिमाग और दिल में कश्मकश चल रही है, तो आज का ये SipSci Chat आपकी काफी मदद करेगा। इस विषय पर बात करने के लिए हमारे साथ जुड़ रहे हैं Sanjay Kumar जी। आप Centre for the Study of Developing Societies यानी CSDS में Professor हैं। आइए उनसे समझते हैं वोटिंग का विज्ञान। नमस्कार संजय जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद मुझे बुलाने के लिए।
जी, आप इतने सारे सर्वे करते हैं, इतने सारे रिसर्च करते हैं, बहुत टाइम से आप लोग चुनावों को लगातार फॉलो कर रहे हैं वर्षों से, और इस बार के चुनावों को भी बहुत सारे रिसर्च और सर्वे के बाद आपने बहुत सारे आकलन भी निकाले हैं। तो आपको क्या लग रहा है, सबसे पहला सवाल और बेसिक सवाल जो है कि लोकसभा चुनावों में कौन जीत रहा है?
उसके हिसाब से लगता है कि बीजेपी की पकड़ मजबूत बनी हुई है। अगर 2019 के चुनाव के तुलना में भी देखें तो बीजेपी बड़ी मजबूत दिखाई पड़ती है और लगता है कि बीजेपी इस इलेक्टोरल रेस में आगे है।
हम्म। हम्म हम्म। लेकिन 10 साल हो गए हैं सरकार को, तो after 10 years of governance, मतलब इन, इन पावर जब आप रहते हैं तो एक एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर हम बहुत ज्यादा सुनते आए हैं। क्या बीजेपी के केस में ये एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर काम करेगा किसी भी लिहाज से? आपके आंकड़े क्या कहते हैं, आपका सर्वे क्या कहता है?
कि बार बार इस बात का जिक्र होता है कि जब सरकार के 10 साल हो जाते हैं तो एंटी इनकम्बेंसी हो जाती है, एज if कि जब आपकी उम्र 60 साल हो जाती है तो आपके बाल सफेद हो जाते हैं। लेकिन हमने ये भी तो देखा है कुछ लोग की उम्र हो जाती है बाल सफेद नहीं होते और बाल बिल्कुल घने रहते हैं, झड़ते भी नहीं है। तो अपवाद होते हैं और देश को अगर चुनाव से जोड़ के देखें तो कई अपवाद हैं। नवीन पटनायक को देखें, 25 साल से मुख्यमंत्री हैं। ईस्ट के दूसरे राज्य अगर वेस्ट बंगाल को देखें, ज्योति बसु कितने लंबे समय तक मुख्यमंत्री थे। अगर आप वहीं ईस्ट में एक और त्रिपुरा की बात करें तो मानिक सरकार की सर कई सालों तक मुख्यमंत्री रहे। ईस्ट में एक और राज्य है सिक्किम, पवन चामलिंग वहां 15 साल तक मुख्यमंत्री थे। अगर हम पश्चिम की ओर जाएं तो नरेंद्र मोदी जो आज देश के प्रधानमंत्री हैं, 15-16 साल तक गुजरात के मुख्यमंत्री थे।
हम्म।
शिवराज सिंह चौहान 18 साल तक मुख्यमंत्री थे, कोई एंटी इनकम्बेंसी नहीं थी इनके खिलाफ।
जी। जी।
शिवराज सिंह चौहान 18 साल रहने के बाद भी बीजेपी बड़ी जीत हासिल की और गुजरात में आज 25 साल से भी ज्यादा बीजेपी का शासन है। तो थंब रूल नहीं है कि अगर आप 10 साल सत्ता में हैं तो आपके खिलाफ सत्ता विरोधी लहर होगी, और यही ऐसा थंब रूल नहीं है। और कम से कम बीजेपी के जो केंद्र सरकार है उसके खिलाफ कोई एंटी इनकम्बेंसी मुझे दिखाई नहीं पड़ती। लोगों की दुविधाएं हैं जो कहते हैं एंग्जाइटीज, वो है, और एंग्जाइटीज हैं लोगों की, या निराशा कह लें, दो तीन चीजों के बारे में, महँगाई के बारे में, बेरोजगारी के बारे में।
हम्म।
लेकिन कई ऐसी चीजें हैं जिसे लोग समझते हैं कि ये बीजेपी सरकार की बड़ी उपलब्धि है। तो जो थोड़ी बहुत निराशा है उसको ये जो उपलब्धियाँ हैं वो ढक देती हैं।
जी जी।
अगर वो ढक नहीं पाती तब एंटी इनकम्बेंसी दिखाई पड़ता।
हम्म।
एंटी इनकम्बेंसी इसी के लिए नहीं दिखाई पड़ता क्योंकि लोगों को लगता है इस सरकार की कुछ इतनी बड़ी उपलब्धि है जो दूसरे सरकारों ने पूरा नहीं किए। और अगर उदाहरण एग्जाम्पल देना चाहूं, या वो कौन से काम है, धारा 370 का हटाना, राम मंदिर का बनाना और हिंदुस्तान का दुनिया में नाम ऊँचा होना, ये कुछ चीजें ऐसी हैं जिसको लोग बहुत इंपॉर्टेंस देते हैं।
हम्म हम्म।
और यही लोग भले ही अनएम्प्लॉयमेंट के बारे में या बेरोजगारी और प्राइस राइज के बारे में एंग्जाइटी तो है उनकी, लेकिन उसको उतनी तरजीह नहीं देते जितनी इन चीजों को महत्व देते हैं।
हम्म। हम्म। जी। आम आदमी जो वोट डालने के लिए घर से निकलता है वो किन फैक्टर्स पर वोट डालता है या voting behavior क्या देखते हैं आप आज के चुनावों में खास तौर से, कि जब हम घर से निकल रहे हैं तो हम किन मुद्दों को वोट दे रहे हैं, किसी व्यक्ति विशेष को वोट दे रहे हैं, किसी पार्टी को वोट दे रहे हैं, ये कैसे तय करता है एक, एक, एक जो वोटर है वो कैसे तय करता है ये चीज?
आ, कैसे तय करता है? अपनी पसंद के हिसाब से, जो उसे लगता है कि उसके लिए ज्यादा महत्वपूर्ण है। जब एक बच्चा कॉलेज एडमिशन के लिए जाता है तो कई बार उसके लिए कॉलेज इंपॉर्टेंट होता है। मुझे लिए मुझे इस कॉलेज में जाना है, चाहे स्ट्रीम जो भी मिल जाए। कुछ लोगों के लिए स्ट्रीम इंपॉर्टेंट होती है कि भाई मुझे यही सब्जेक्ट पढ़ना है, भले ही एक साधारण कॉलेज में मिले कोई बात नहीं है।
हम्म हम्म
तो अलग अलग कंसिडरेशन है। स्टूडेंट्स के जैसे अलग अलग कंसिडरेशन हैं, वोटर्स के भी अलग अलग कंसिडरेशन होते हैं। वोट देने के जो मुद्दे हैं इसके बारे में भी धारणाएँ ऐसी ही होती हैं।
हम्म
किसी के लिए पार्टी इंपॉर्टेंट है, वो कहते हैं भाई बाकी कुछ भी हो, मैं पार्टी बी सी और डी को नहीं दे सकता वोट, मैं तो पार्टी ए के साथ जाऊँगा। कुछ लोग कहते हैं पार्टी ए पसंद तो है, लेकिन क्या उसने अच्छा उम्मीदवार दिया, उम्मीदवार तो अच्छे नहीं है। कुछ ये कहते हैं भाई पार्टी भी पसंद, उम्मीदवार भी पसंद, लेकिन उनके काम पिछले पाँच साल के पसंद नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
तो पार्टी एक बड़ी पसंद होती है, बड़ी संख्या में लोग पार्टी को देखकर वोट करते हैं। आ, आजकल पार्टी के जो नेता हैं उनके नाम पर बड़ी संख्या में लोग वोट कर रहे हैं। और अगर लोकसभा के चुनाव की बात करें तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नाम और उनके कामकाज पर बड़ी संख्या में लोग वोट कर रहे हैं।
हम्म
आ, कुछ लोग मुद्दों को देख के वोट करते हैं और मुद्दे भी अलग अलग होते हैं जिसका आपने जिक्र किया।
हम्म
कुछ लोगों के लिए महँगाई मुद्दा है, बेरोजगारी मुद्दा है। कुछ लोगों को लगता है नहीं, राम मंदिर का निर्माण सबसे बड़ा मुद्दा है। महँगाई और बेरोजगारी तो आज है, कल उसको हैंडल किया जा सकता है, उस पर काबू पाया जा सकता है।
जी।
लेकिन राम मंदिर एक ऐसा काम है जो पिछले 500 वर्षों में देश में नहीं हुआ और इस सरकार ने कर दिखाया। तो क्यों ना मैं राम मंदिर को ज्यादा महत्व दूँ और इसके आधार पर ऐसी पार्टी को वोट दूँ जिसने राम मंदिर बनवाया?
हम्म।
तो तमाम कंसिडरेशंस होते हैं।
जब हम चुनावों से पहले देखते हैं, चुनावों से पहले बहुत सारी रैलियाँ होती हैं, बहुत सारी बयानबाजी होती है, वायदा कारोबार भी शुरू हो जाता है, ये सारी चीजें चलती रहती हैं। तो क्या इन डिबेट्स का या जो कैंडिडेट, स्पेसिफिक कैंडिडेट्स हैं उनकी स्पीचेस का वोट डालने के जो फैसले होते हैं हमारे, उन पर असर पर, असर पड़ता है और कितना पॉजिटिव और कितना नेगेटिव असर देखते हैं इसको?
देखिए, स्पीचेस का तो फर्क पड़ता है। एक स्लिपेज होती है, आप पिछले अगर आप चुनावों को देखें तो कितनी सब चीजों की चर्चा होती रही है। एक बार किसी ने, एक कांग्रेस के नेता ने कह दिया चाय वाला, और चाय वाले के नाम पर ही कितनी कैंपेन चल पड़ी और उसके लिए अट्रैक्शन था। अगर आप 2019 के चुनाव की बात करें तो चौकीदार चोर है और चौकीदार मैं भी चौकीदार, एक कैंपेन चल पड़ा।
जी।
तो स्पीचेस का महत्व बहुत होता है।
हम्म।
आपके मुंह जुबान से एक बात स्लिप हुई और वो आपको, आपके लिए नुकसान पहुंचा सकता है। ऐसे कई उदाहरण है पहले भी। फायदा बहुत मिलता नहीं है, नुकसान होने की गुंजाइश बहुत रहती है।
जी जी। ओके।
आप अगर एक दफ्तर में काम करते हैं और आपने दस अच्छे काम किए, लोग कहेंगे हाँ, अच्छा है, आप तो आप ऑफिस के आ, मतलब एम्प्लॉय हैं तो आपसे तो अपेक्षा है अच्छा काम करेंगे। लेकिन अगर एक गलत काम हो गया आपसे, एक मिस्टेक हो गई, उसे लोग आपको अगले कई सालों तक बताते रहेंगे आपने वो गलत काम किया था। तो जब स्लिपेजेस होते हैं, स्पीचेस का महत्व होता है।
हम्म।
अच्छे स्पीचेस से बहुत ज्यादा कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर आपके जुबान फिसली आपकी तो उससे भारी नुकसान
जी। आ, हम पार्टी, कैंडिडेट और मुद्दों की बात कर रहे हैं। एक और चीज होती है कि किसी पार्टी का या किसी कैंडिडेट का, उस पार्टी के कैंडिडेट का के लिए एंडोर्समेंट्स या कुछ पब्लिक फिगर्स हैं जो उनके लिए एडवर्टीजमेंट्स कर रहे हैं, उनके लिए वोट मांग रहे हैं या आपको you know बता रहे हैं कि इस पार्टी को वोट दे सकते हैं क्योंकि ये ऐसी है वैसी। क्या इन एंडोर्समेंट से अफेक्ट पड़ता है? पड़ता ही होगा, जैसा मैं समझ पाती हूँ, जितना मैं देखती हूँ। और इसको फिर कैसे किसी भी आम आदमी को इससे कैसे बचना चाहिए, कैसे इसको, इससे खुद को रोके?
है। तो एडवर्टीजमेंट का असर बहुत होता है। और हम सब जब बच्चे थे, छोटे थे, या आज हमारे जो बच्चे हैं अगर छोटे हैं तो हम कहते नहीं दूध में कुछ नहीं है, बॉर्नविटा डाल लो या ये हेल्थ ड्रिंक डाल लो, ये डाल लो जिससे मजबूती आएगी।
हम्म।
एडवर्टीजमेंट, सारे वॉशिंग पाउडर एक ही के नाम से जाने जाते हैं, भाई वो सर्फ है, निरमा वॉशिंग पाउडर। तो एडवर्टीजमेंट का बहुत फर्क पड़ता है, लेकिन मुझे लगता है इससे बचने का तरीका, और वो पॉलिटिक्स में भी है, एडवर्टीजमेंट जिसकी ज्यादा होती है, चमक धमक ज्यादा होती है, तो जनता उसके प्रति आकर्षित हो जाती है। लेकिन जैसे हम आम जीवन में अपनी चीजों को खरीदने में सावधानी रखते हैं, सिर्फ एडवर्टीजमेंट पे नहीं जाते, पास्ट परफॉर्मेंस भी देखते हैं, आप टीवी खरीदते हैं, फ्रिज खरीदते हैं, गाड़ी खरीदते हैं, मकान खरीदते हैं, तो उस बिल्डर की क्रेडिबिलिटी देखते हैं। उसी तरह से जब हम अपना वोट देने जाएं तो जो तमाम प्रचार हैं उन भ्रामक प्रचार से बचने के लिए जरूरी है थोड़ी जांच पड़ताल कर ली जाए उम्मीदवार के बारे में, पार्टी के बारे में। तो बचने का यही तरीका है, और कोई तरीका नहीं है जिससे हम बच सकते हैं।
हम्म हम्म हम्म, जी जी।
अपने आंख, नाक, कान खुले रखने की जरूरत है।
चल रहे हैं तब हमने कुछ एक दिमाग में तय किया है, ऑलमोस्ट लगभग हम तय करके जाते हैं कि इस ईवीएम पर ये बटन हमें दबाना है, इस नाम के आगे या इस पार्टी के आगे मोहर। लेकिन वहां पहुंचते पहुंचते लास्ट मिनट चेंजेस दिमाग में कितना हो सकता है या होता है, इसको लेकर के क्या कहेंगे आप?
कि मतदाता आखिरी दो दिन में बड़ी तादाद में मतदाता अपना मन बनाते हैं। अगर आंकड़ों के नजरिए से बताऊं तो तकरीबन 12-14 परसेंट ऐसे वोटर हैं जो आखिरी के 48 घंटे में, 50 घंटों में अपना मन बनाते हैं कि आखिर अब वोट किसे देना है।
अच्छा।
दोनों तरह के वोटर हैं। कुछ लोग जिसका माहौल बनता हुआ दिखता है उसके पक्ष में चले जाते हैं, जिसको हम कहते हैं बैंड वैगन इफेक्ट, कि जो जीतता हुआ दिख रहा है वही वोट उसी को दे देते हैं। और कुछ अंडरडॉग भी इफेक्ट होता है वोटरों पर कि भाई वो तो जीत ही रहा है, अब क्या करें उसको वोट देके, क्यों ना मैं ऐसे उम्मीदवार के साथ जो कमजोर दिखाई पड़ता है।
<laughs>
तो आखिरी 48 घंटों में, 50 घंटों में वोटर मन बनाते हैं।
हम्म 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 हम्म। आज बहुत सारी तकनीकों का रेफरेंस हमें देखने को मिलता है वोटिंग को लेकर के। इसी तरह जिन चीजों को आज हम फिक्शन समझ रहे हैं, एआई के दौर में हम सोचते हैं कि ऐसी चीजें भी हो सकेंगी या हो सकती हैं या हो पाएंगी आगे भविष्य में, वो हो सकता है अचानक से हमें दिखने लगे कुछ सालों बाद।
लगे तो मे बी।
एआई एज में वोटिंग के फ्यूचर को लेकर के कैसे देखते हैं आप?
लेकिन जिस तरह से एआई का इंपॉर्टेंस बढ़ रहा है हर चीज में, तो चुनाव कराने की प्रक्रिया में मुझे लगता है कुछ बदलाव आएगा। आ, लेकिन वोटर वोट कैसे दे, आ, उसमें कितना बदलाव आएगा मैं अभी इसके बारे में सोच नहीं पा रहा हूं कि वोट देने के, आपके वोट देने के निर्णय पर वो कितना प्रभाव डालेगा, आपके वोट देने के तकनीक वो कितना प्रभाव डालेगा।
हम्म हम्म। जी।
आ, मुझे लग रहा है कि चुनाव कराने की प्रक्रिया जो है, प्रणाली है, या गिनती की प्रणाली हो, कराने की प्रणाली हो, उस पे एआई का इंपॉर्टेंस बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। आ, वोटरों के दिमाग या वोटरों के वोट देने के निर्णय पर उसका कितना असर पड़ेगा, मुझे अभी लगता है कि अभी मुझसे काफी दूर खड़े।
हो कुछ और खास वोटिंग के विज्ञान को लेकर आप हमारे दर्शकों को बताना चाहें?
बिल्कुल, मुझे लगता है हमने अच्छी चर्चा की, अच्छी जानकारी दी है। आ, कभी और दूसरे मौके पर और चर्चा करेंगे।
जी। जरूर जरूर, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। नमस्कार सर।